हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। इस वीडियो में हम एक नए विज्ञापन की बात करने वाले हैं जहां काफ़ी अच्छी vacancy आई है post graduate teachers and trained graduate teachers, और इसके अलावा जो है प्राइमरी और अपर प्राइमरी स्कूल टीचर्स की vacancy निकाली गई है। Permanent vacancy है ये, Hindi medium English medium pass student के लिए sarkari naukri करने का एक बहुत ही जो है सुनहरा अवसर है। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ अप्लाई करना चाहते हैं, अगर हिंदी मीडियम में अप्लाई करना चाहते हैं तो हिंदी मीडियम के सब्जेक्ट वहाँ कर सकते हैं, अगर इंग्लिश मीडियम के सब्जेक्ट में अप्लाई करना चाहते हैं तो इंग्लिश मीडियम में, ठीक है। सैलरी की अगर हम बात करें तो ये sarkari naukri है और लेवल सेवन के अकॉर्डिंग जो है PGT के टीचर्स की है। स्टार्टिंग की जो बेसिक पे ही जो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड प्राइमरी टीचर्स की है। B.Ed, DElEd, BTC, BSTC, JBT pass student बिल्कुल यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। ऑल स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। इसके साथ में female candidate, SC, ST, PWD जो कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर फीस में जो है वो बिल्कुल छूट दी गई है, ठीक है। जनरल कैटेगरी की मात्र दो सौ रुपये फीस रखी गई है। चलिए देख लेते हैं, सबसे पहले एडवर्टीजमेंट में सब्जेक्ट देख लेते हैं, क्वालिफिकेशन देख लेते हैं, एज देख लेते हैं। तो प्राइमरी और upper primary school teacher group B, non gazetted non ministerial, यहाँ पर जो है सैलरी आप देख सकते हैं। अगर आप इसे जोड़ेंगे सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग तो ये आपकी जो है बेसिक पे ही जो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक जो है ये रहेगी प्राइमरी टीचर्स की, ठीक है, या अपर प्राइमरी टीचर्स की, ठीक है। और यहाँ पर जो है नंबर ऑफ vacancy आई है वन हंड्रेड ट्वेल्व, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी की है फिफ्टी एट। क्वालिफिकेशन देख लेते हैं प्राइमरी या अपर प्राइमरी स्कूल टीचर्स के लिए। यहाँ पर वन टू फाइव के टीचर्स के लिए ट्वेल्थ पचास प्रतिशत अंकों के साथ में और दो साल का आपका डिप्लोमा, आपने बीटीसी किया है, डीलेड किया है, जेबीटी किया है, जो भी आपने किया है, दो साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में by what ever name known, जिस भी नाम से जाना जाता हो आपके राज्य में, ठीक है। और इसके साथ में प्लस प्लस जो है टेट भी जो है आपका क्वालिफाई होना चाहिए। क्लास सिक्स टू एट्थ के लिए आपने बीए, बीएससी, बीकॉम जिस भी सब्जेक्ट से आपने किया है और दो साल का आपके पास अगर एलिमेंट्री एजुकेशन में डिप्लोमा है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। एक साल का अगर बैचलर इन एजुकेशन, अगर आपके पास b.ed है एक साल का पचास प्रतिशत अंकों के साथ में बीए, बीएससी या बीकॉम में, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एज जो है यहाँ पर, एज जो है वो तीस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए और नीचे लिखा हुआ है age relaxation for government servant up to five year in accordance to order. Number of vacancy and reservation भी जो है नीचे दिया हुआ है primary school teacher one to five के लिए अनरिजर्व कैटेगरी के 31 हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि अनरिजर्व कैटेगरी की जो है यहाँ पर कुल 58 सीटें हैं, तो सब्जेक्ट वाइज भी जो है ये यहाँ पर मेंशन की है। जैसे 31 सीटें जो है अनरिजर्व कैटेगरी की हैं। Upper primary school teacher six to eighth के लिए 15 सीटें साइंस मैथ की हैं, जनरल कैटेगरी के लिए हैं ये, और छः सीटें लैंग्वेज teacher के लिए, हिंदी इंग्लिश सोशल स्टडीज़ के लिए छः सीटें रिजर्व है। इसी तरीके से ओबीसी एससी एसटी, ठीक है, टोटल जो vacancy है तो यहाँ पर 112 जो है vacancy आई है। तो अब देख लेते हैं vacancy जो है किस राज्य से है। यहाँ पर ऑल स्टेट के कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल रहेंगे। 6 जनवरी 2024 को ये एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है और ये vacancy आई है दादरा नागर हवेली एंड दमन दीव से। स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड की तरफ से जो है ये vacancy जारी की गई है। बिल्कुल सरकारी Permanent vacancy रहने वाली है। अब देख लेते हैं दूसरी vacancy जो कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की है। 75 जो है यहाँ पर vacancy आई है और सैलरी जो है लेवल 8 के अकॉर्डिंग दी जाएगी। 47,600 से लेकर one lakh fifty one thousand hundred तक सैलरी यहाँ पर रहेगी। यहाँ पर जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन कहा है कि पोस्ट ग्रेजुएट 50% अंकों के साथ में और साथ में b.ed आपका होना चाहिए। और एक बात जो है ध्यान में रखिएगा, आपने टेंथ जिस भी मीडियम से की है, इंग्लिश मीडियम में की है, हिंदी मीडियम में की है, ठीक है, किस भी मीडियम से की है, गुजराती में की है, मराठी में की है, तो उसी में जितनी भी vacancy है उस सब्जेक्ट की, तो उसी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। 30 साल जो है एज लिमिट रखी गई है। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए जो है सैलरी काफ़ी अच्छी है और यहाँ पर ग्रेजुएशन के साथ में आपकी जो है ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स होने चाहिए, b.ed आपका होना चाहिए, या फिर आपने 4 साल का बीएससी b.ed या बीए b.ed किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आप जिस भी मीडियम से पढ़े हो तो उसी मीडियम में अप्लाई करें, ठीक है। और बस यही मांगा है। यहाँ पर जो है सी टेट या टेट जो है यहाँ पर मुझे तो नहीं दिखाई दिया कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए सी टेट या टेट जो इन्होंने मांगा हो, यहाँ पर नहीं मांगा है, नहीं मांगा है यहाँ पर, ठीक है। आ, लेकिन प्राइमरी और अपर प्राइमरी क्लासेस के लिए जो है इन्होंने मांगा है। तो यहाँ पर एज लिमिट तो 30 साल रखी गई है। उसके बाद जो है यहाँ पर डिटेल दिया हुआ है subject wise category post graduate teachers के लिए। जैसे इंग्लिश मीडियम में यहाँ पर कुल बायोलॉजी की सब्जेक्ट यहाँ पर आप देखें, biology, chemistry, commerce, economics, English, geography, history, mathematics, physics, psychology, statistics. तो यहाँ पर जो है बायोलॉजी की कुल 4 सीटें हैं, केमिस्ट्री की 5 सीटें हैं, कॉमर्स की 5 हैं, इकोनॉमिक्स की 3 हैं, इंग्लिश की कोई भी vacancy यहाँ पर नहीं आई है, इंग्लिश मीडियम में है ये, ठीक है। एक जो है geography की है, हिस्ट्री की 3 है, मैथ्स की 5 है, फिजिक्स की 6, psychology की कोई भी vacancy नहीं है इंग्लिश मीडियम के लिए, स्टेटिस्टिक्स की 7 हैं। तो ये कुल जो है 39 यहाँ पर इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट के लिए पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स बनने के लिए। उसके बाद जो है मोस्टली बच्चे हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम वाले ही होते हैं। हिंदी मीडियम में आप देख लें कि यहाँ पर जो है बायोलॉजी की आप देखें कोई सीट नहीं है, ना ही यहाँ पर केमिस्ट्री की है, कॉमर्स और इकोनॉमिक्स की सीट है, एक कॉमर्स की है और दो इकोनॉमिक्स की है। यहाँ पर दो सीटें जो हैं मैथ मैथ्स की जो है वो दो सीटें हैं हिंदी मीडियम में। और इसके अलावा जो है आप देखें कुल छः यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ vacancy है हिंदी मीडियम पास स्टूडेंट के लिए। ये PGT के लिए है केवल। अब ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने टेंथ गुजराती मीडियम में किया है या मराठी मीडियम में किया है तो वो अपना देख सकते हैं। लैंग्वेज सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ जो vacancy है दो है। तो PGT में जो है वो कुल 75 जो है सीटें यहाँ पर की गई हैं, ठीक है। उसके बाद जो है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की जो है इंग्लिश मीडियम में मैथ्स की 30 हैं यहाँ पर vacancy, साइंस की जो है 25 हैं आई हैं, एसएसटी की 29 vacancy है, इंग्लिश की जो है कोई भी vacancy नहीं है किसी भी कैटेगरी की। हिंदी मीडियम के लिए आप देख सकते हैं ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में सात vacancy मैथ्स की आई हैं और सोशल साइंस की छः vacancy हैं। कुल जो है यहाँ पर तेरह vacancy है हिंदी मीडियम पास स्टूडेंट्स के लिए। लैंग्वेज में जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर पंद्रह हैं कुल सीटें इंग्लिश की, ठीक है। भाषा अगर इंग्लिश में आप अप्लाई करना चाहते हैं इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए तो यहाँ पर पंद्रह सीटें हैं। तो ये जो है vacancy के बारे में और भी अच्छे तरीके से आप बारीकी से देखिएगा और इसका लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगी ताकि आप अच्छे से जो है इसको देख सकें। यहाँ पर जो है लिखा है कैसे अप्लाई करना है, तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा daman dot N I C dot in oblique O J S जो जे ए एस। तो post graduate teachers will be open from 12 January 2024, 12 जनवरी से जो है स्टार्ट होंगे, आप अप्लाई कर सकते हैं और last date रहेगी एक फरवरी। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए भी यही सेम date है, 12 जनवरी से लेकर 1 फरवरी तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आती है सिलेक्शन जो है वो कैसे होगा, चाहे आप यहाँ पर primary upper primary school teacher बनने के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या फिर आप ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स नाइन्थ से लेकर टेंथ तक को पढ़ाने के लिए या PGT में इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाने के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पर जो है डिटेल इंस्ट्रक्शन फॉर कैंडिडेट लिखा हुआ है। ऑनलाइन रिटर्न एग्जाम होगा यहाँ पर, कंप्यूटर बेस्ड जो है ये एग्जाम आपका रहने वाला है, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहेगी, सौ मार्क्स का जो है ये रिटर्न एग्जाम होगा, ठीक है। आपकी मेरिट लिस्ट जो है ये हंड्रेड मार्क्स से आपकी निकाली जाएगी।
अब यहाँ पर जो ये 100 क्वेश्चन पूछे जाएँगे तो इसमें syllabus क्या रहेगा, जैसे ही मुझे पता चलता है मेन वेबसाइट पर डाला जाएगा, बिल्कुल आप लोगों को इन्फॉर्म किया जाएगा वीडियो के माध्यम से। तो रेगुलर रहें चैनल पर ताकि आप लोगों को जिस भी राज्य की vacancy निकलती है, शिक्षक भर्ती के विज्ञापन जारी होते हैं तो आप लोगों तक समय पर पहुँच सके। नोटिफिकेशन देखने के लिए सबसे पहले जो है मेन वेबसाइट पर आना होगा और उसके बाद जो है यहाँ पर आप नीचे आएँगे, यहाँ पर लिखा है थर्ड नंबर पर रिक्रूटमेंट्स, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नजर आएगा staff selection board invites online application for the post of post graduate teacher and trained graduate teacher. इस पर आप क्लिक करेंगे PGT और TGT के लिए। उसके बाद जो है invite online application for the post of primary and upper primary school teacher, उसके लिए आप लोगों को इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने ये पेज होगा और यहाँ पर आप लोगों को नजर आएगा व्यू 381 के बी, ये पीडीएफ फाइल है, डाउनलोड करना है तो इस पर क्लिक करेंगे, मार्क बना हुआ है डाउनलोड का और ये पीडीएफ फाइल पर आप देख सकते हैं इसको ओपन करके। ठीक है, ये आपके सामने है पूरा एडवर्टीजमेंट। लास्ट जो है यहाँ पर फीस की क्या बात कही है, तो फीस आप देख लें, यहाँ पर फीस जो है मात्र दो सौ रुपये ही जो है यहाँ पर लग रही है, ज़्यादा फीस नहीं है। यहाँ लिखा है जो कैंडिडेट एस सी एस टी और person with disabilities and female candidate, इनको छूट दी जा रही है पेमेंट ऑफ फीस में। फीस नहीं है इसका मतलब एक्स सर्विसमैन की जो फीस है वो सौ रुपये है। ठीक है, बस यही है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए राज्य की नई vacancy के साथ। शिक्षक से जुड़ी जितनी भी vacancy निकलेगी बिल्कुल आप लोगों को सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.